आज हम बात करने वाले हैं Inverted hammer और shooting star candle की। ये जब कैंडलें बनती है चार्ट के अंदर तो इसका चार्ट पर क्या इफेक्ट पड़ता है और ये चार्ट के कहाँ पर बनती है तब ये चार्ट पर इफेक्ट डालती है, इनकी विशेषताएं क्या होती है, ये कैंडल बेरिश होती है या बुलिश होती है, इनकी क्या विशेषताएं हैं, तो आज हम इसी पे बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं Inverted hammer और shooting star candle की। हमने पिछले वीडियो में बात की थी हैमर कैंडल और हैंगिंग मैन कैंडल की। अगर आप इसका वीडियो देखना चाहते हैं तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे और आई बटन में भी लिंक दे देंगे, तो आप वहां पर जाकर इस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो ये जो हैमर, ये जो Inverted hammer और shooting star candles हैं, तो हम इनके बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। तो हम पहले बात कर लेते हैं Inverted hammer की। ये जो कैंडल होती है ये कैसे बनती है चार्ट के अंदर। जब कोई चार्ट के अंदर जब कैंडल बनना स्टार्ट होती है तो ये कैंडल हमेशा ये यहाँ से ओपन होती है, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है ये ओपन होती है और ये यहाँ पर आके क्लोज हो जाती है। और ये आपको कुछ दिख रहा है, इसे हम विक या फिर शेडो भी बोल देते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर ये छोटी सी है और यहाँ पर बड़ी है। तो जब आपको ये दिखेगा कि इस प्रकार से जब कोई कैंडल चार्ट के अंदर फॉर्म होती है और ये जब कैंडल बॉटम में फॉर्म होती है, मान लो ये ऐसे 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 चार्ट है तो ये अगर यहाँ पर फॉर्म हो रही है तो आप ये मान सकते हैं कि Inverted hammer है और इसने इतने का हाई लगाया होता है और इतने का लो लो लगाया होता है प्राइस ने, और ये यहाँ से ओपन होती है और ये यहाँ पर आकर क्लोज हो जाती है। तो ये Inverted hammer कहलाती है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं shooting star candle की। ये है shooting star, ये एक प्रकार से बेरिश कैंडल होती है, ठीक है। ये हमेशा टॉप में जो चार्ट बनता है ना इसके टॉप पर बनती है। और ये ये जो कैंडल होता है ये ये यहाँ से ओपन होती है, यानी यहाँ से ये ओपन होती है और ये क्लोज नीचे आके होती है, ठीक है। और हमने बात की थी इन्वर्टेड की, ये नीचे से ओपन हो रही थी, ऊपर ये क्लोज हो रही थी। लेकिन ये जो shooting star होती है ये ऊपर से ओपन होती है और ये नीचे आके क्लोज होती है। तो इसने ये इतने का इसने हाई लगाया होता है, ठीक है, और ये इसने इतने का इसने लो लगाया होता है। तो हम ये मान सकते हैं कि ये जो Inverted hammer और shooting star candle है ये इस प्रकार से चार्ट के अंदर फॉर्म होती है। तो हम इसके बाद में इनकी विशेषता के बारे में बात कर लेते हैं। तो हम पहले बात कर लेते हैं Inverted hammer की। यह जो Inverted hammer है यह बुलिश कैंडल होती है जो चार्ट के बॉटम में बनती है, तो चार्ट को ऊपर की ओर ले जा सकती है, ठीक है। ये जो हमेशा चार्ट के इस प्रकार से हमने बताया पहले भी, अगर ये चार्ट के अगर बॉटम में बनती है तो ये चार्ट को हमेशा ऊपर की ओर लेके जाती है। तो इसके बाद हम दूसरी विशेषता की बात कर लेते हैं। यह कैंडल लाल और हरे रंग किसी भी रंग की हो सकती है, मतलब इसका ये निश्चित नहीं होता है कि इसका ये रंग है वो हरा ही होगा या फिर लाल होगा। अगर ये बॉटम में बन रही है और इस प्रकार से बन रही है तो ये Inverted hammer ही कहलाती है। इसका रंग रंग से कोई यहाँ पर मैटर नहीं करता है इतना। इसके बाद हम इसके एग्जाम्पल की भी बात कर लेते हैं। हमने एग्जाम्पल ये है अंबुजा सीमेंट का, और आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे ये है इकतीस अक्टूबर 2021 की। अगर आप चार्ट जाके देखेंगे तो यहाँ पर आपको ये inverted hammer बनता हुआ दिख जाएगा। अगर आप यहाँ से आप देखते हैं तो ये जब inverted hammer बनता है तो आप देखेंगे कि चार्ट किस प्रकार से ऊपर गया। अगर जैसे यहाँ पर ये inverted hammer बना है, जैसे आप देखेंगे कि चार्ट यहाँ तक इसने हाई मारा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कैंडल जब बनती है बॉटम में, ये आप देख सकते हैं ये चार्ट का सपोर्ट एरिया है, तो यहाँ पर ये बॉटम में जब बनी तो यहाँ पर इस कैंडल ने काम किया। तो हम इसके बारे में बात कर, कर ली है हमने। इसके बाद हम बात करते हैं shooting star की। ये जो shooting star है इसकी क्या विशेषता होती है? यह कैंडल बेरिश कैंडल मानी जाती है। अगर चार्ट के टॉप पर बनती है तो चार्ट को नीचे की ओर ले जा सकती है। अब हमने बात कर ली कि ये जो कैंडल होती है वो बेरिश कैंडल होती है। ये जो shooting star candle ये बेरिश होती है। अगर चार्ट के टॉप पर बनती है, जैसे ऐसे चार्ट यहाँ पर बनती है, चार्ट के टॉप पर बनती है, ये चार्ट को नीचे की ओर धकेल सकती है, तो ये इसका काम होता है। वैसे अगर आप कोई भी कैंडल देखें या फिर कोई भी आप स्ट्रेटजी देखें, वो लगभग सत्तर परसेंट तक वर्क करती है और तीस परसेंट उसके फेल होने के भी चांस होते हैं। तो ये आप ध्यान में रख कर ही इसको ट्रेड करें, चाहे आप ऑप्शन ट्रेडिंग करें या फिर इंट्राडे करें या फिर आप कोई सी भी आप चार्ट को अगर स्टडी करते हैं तो भी आप ये आपको इस इन चीज़ों के बारे में मालूम होना चाहिए। ये जो shooting star है इसके बाद हम इसके बारे में हमने बात कर ली। इसके बाद हम बात करते हैं कि इसके रंग की क्या विशेषता होती है। अब हम बात कर लेते हैं तो ये ग्रीन और रेड मायने नहीं रखता है, किसी भी रंग की हो सकती है। मतलब इनके ये जो रंग है इनका, इस कैंडल का ये फॉर्म होती है जब चार्ट के टॉप पर, तो इसका रंग कोई मायने नहीं रखता, ये किसी भी रंग में फॉर्म हो सकती है। तो हम बात कर लेते हैं अब इसके एग्जाम्पल की। हमने एग्जाम्पल लिया है बैंक ऑफ बड़ौदा से। बैंक ऑफ बड़ौदा में फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर आप एक अट्ठाईस अक्टूबर की अगर आप चार्ट को खोल के यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर एक shooting star candle बनती है। जैसे यहाँ पर shooting star candle यहाँ पे बनती है तो आप देखेंगे कि चार्ट किस प्रकार से नीचे की ओर आ जाता है। ठीक है, ये जो प्राइस आप देख रहे हैं यहाँ से, ये जैसे यहाँ पर बनती है टॉप पर बनती है ये shooting star candle, तो यहाँ पर धीरे धीरे ये जो प्राइस है वो नीचे की ओर आता है। तो आज हमने यहाँ पर दो कैंडल्स के बारे में बात कर ली है। ये जो inverted hammer और shooting star candle है इसके बारे में हमने यहाँ पर बातें कर ली है। एक कैंडल बुलिश कैंडल और एक बेरिश कैंडल है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। अगर और अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।